आईए आपको मेंटेनेंस के जरूरी पॉइंट्स बताएं सक्षन स्ट्रेनर को प्रतेक सर्वेस के दौरान अवश्य साफ करें स्ट्रेनर को साफ करते समय रबर वॉशर की भी जाँच करें यदि खराब है तो इसे बदल दें यदि सक्षन्स ट्रेनर खराब हो गया हो, तो 1000 घंटे पूरे होने से पहले भी सक्षन्स ट्रेनर बदल सकते हैं. यहां हाइड्रॉलिक फिल्टर के विशे में भी ध्यान देने योग्य बात यह है कि इस फिल्टर की सफाई नहीं की जा सकती, इसे बदला ही जा सकता है. Non-COR Model यानि जिन मॉडलों में हाइड्रॉलिक्स का ओयल, गेर बॉक्स से अलग होता है. उन मॉडलों में दूसरी सर्विस के दौरान हाइड्रॉलिक फिल्टर बदल दें. C.O.R. Model यानि जिन मॉडलों में हाइड्रॉलिक्स और गेर बॉक्स का ओयल कॉमन होता है. उन में पहली और पांचमी सर्विस के दौरान यह फिल्टर बदल दें. तथा उसके बाद प्रत्येक 1000 घंटों के बाद यह फिल्टर बदलते रहें.